Hey guys, मैं अनमोल माटा एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ crazy gk trick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज हमारा लास्ट सेशन होने वाला है top 100 rules of grammar series का। एज you all know, इससे पहले हम लोग 4 वीडियोस ला चुके हैं आप लोगों के लिए and this is the last one for you, जिसमें हम लोग 81 से लेके 100 तक रूल डिस्कस करने वाले हैं। सो, बहुत ही मज़ा आने वाला है आज की क्लास में। बहुत ही इंटरेस्टिंग मैंने एरर्स के रूल रखे हैं आपके क्लासेस में। सो, सभी लोग सेशन को आखिरी तक ज़रूर देखना और सभी के सभी लाइक एंड कमेंट करके जरूर जाइएगा। मैं देख रही हूँ प्रीवियस कुछ लेक्चर से स्टूडेंट्स कमेंट करके जवाब दे रहे हैं जो जो क्वेश्चंस मैं उन लोगों से पूछती हूँ। So really you are doing commendable job. और जो स्टूडेंट्स नहीं कर रहे कमेंट, उनको भी मैं कहूँगी भैया तुम लोग क्यों ऐसा कर रहे हो, तुम लोग भी कमेंट करो। मैं सबको पढ़ा रही हूँ साथ में, सिर्फ पाँच छः स्टूडेंट्स को नहीं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। और सेकेंड थिंग, उसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूँ, अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसे किसी भी, अ, टॉपिक में वीकनेस फील हो रही हो, इंग्लिश में कहीं पर उसे प्रॉब्लम होती हो, कोई टॉपिक नहीं समझ में आता हो, तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, सो that next session अगर मैं आप लोगों के लिए कुछ प्लान करूं तो मैं उस वाले टॉपिक पे करूं। ऑलराइट, I hope आप लोगों को मेरे द्वारा किए गए एफर्ट्स पसंद आ रहे होंगे, सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होगी। लेकिन स्टिल आप लोग के मन में कुछ भी डाउट हो, कोई फीडबैक हो जो आप देना चाहते हो, तो you are welcome. Comment box में मुझे आप लोग बता सकते हो। सेकेंडली, कोई ऐसा स्टूडेंट है जो अपनी इंग्लिश की तैयारी पूरा बेसिक से करना चाहता है, उसने अभी तक इंग्लिश स्टार्ट नहीं की है, तो मैं आपको बता दूं मेरा इंग्लिश का कोर्स है जो कि आपको रूट एप्लीकेशन पर मिलेगा। इस कोर्स के लिए आपको फीचर्स बता दें क्या क्या रहेगा, तो फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें रिकॉर्डेड क्लासेस रहेगी जिसमें आपको स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, आपको अलग से नोट्स बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप लाइक बिजी शेड्यूल है आपका, आप ऑलरेडी कहीं जॉब कर रहे हो, आपके पास टाइम नहीं है, तो फिर आपको स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा, you don't have to worry about it. इसके अलावा मॉक टेस्ट है और साथ ही साथ एक साल की वैलिडिटी है। कोर्स में सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में पढ़ा रखी है, because I know I have also qualified SSC CGL examination, तो मुझे पता है, अ, बहुत सारे स्टूडेंट्स हिंदी बैकग्राउंड के होते हैं, इंग्लिश में उन्हें प्रॉब्लम होती है। तो इस कोर्स को मैंने कोशिश की बहुत ही सिंपल तरीके से पढ़ाऊँ ताकि हर स्टूडेंट जो हिंदी बैकग्राउंड का भी हो उसे भी कोई प्रॉब्लम ना आए। तो एक बार ज़रूर से आप कोर्स परचेस करके देखिएगा, काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को इस कोर्स से सीखने को मिलेगी। इसमें मैंने आपको वोकेबलरी, रीडिंग कंप्रीहेंशन, ग्रामर सारी चीज़ें कवर करा रखी है। ऑलराइट डियर स्टूडेंट्स, तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम लोग अपना रूल नंबर 81 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो स्क्रीन पर देखते हैं क्या रूल है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रूल। ये जो रूल है ना, ये आपका टेंस से रिलेटेड है, ठीक है। मैंने आपको बताया भी था कि tense, preposition, subject verb agreement, ये कुछ ऐसे टॉपिक है जिस पे बेस्ड बार बार एग्जाम में एरर्स पूछे जाते हैं। आपको टेंस के सारे रूल अच्छे से पता होना चाहिए। उसी का एक रूल है। रूल क्या कहता है, the phrase is like it is time, it is high time, we follow either of the two condition. अगर आपके पास कोई भी सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है it is time से या तो फिर it is time, it is high time से, तो आपके पास दो कंडीशन।
पहली कंडीशन होती है कि इसके बाद हम टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे अगर इसके साथ कोई भी सब्जेक्ट नहीं है तो। कैसे वो आपको एग्जाम्पल के थ्रू ज़्यादा क्लियर होगा, वेट कीजिए। If the phrase is directly followed by subject, अगर इट इज़ टाइम के बाद डायरेक्टली कोई सब्जेक्ट दिया हुआ है, कोई भी सब्जेक्ट आपका किसी पर्सन का नाम हो सकता है, ही she it pronoun दे, कोई कुछ भी हो सकता है। अगर कोई सब्जेक्ट है तो उसके बाद आप वर्ब की second form, that means verb की सेकंड फॉर्म यूज करेंगे पास्ट टेंस। और एग्जाम्पल देखते हैं क्या लिखा हुआ है। It is time to work hard. अब देखो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट नहीं था, सब्जेक्ट नहीं था that means आपको टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी थी, टू के बाद आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई, that means आपका सेंटेंस है correct. It is time to ask for a raise, to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है, इट इज टाइम के बाद कोई भी सब्जेक्ट नहीं था, that means ये वाला सेंटेंस भी आपका करेक्ट हो चुका है। It is time he worked hard. अब देखो यहाँ पर आ गया आपका सब्जेक्ट ही, ही आ गया है, इट इज टाइम आ गया, that means आपको वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगानी थी, आपने वर्क नहीं वर्कड लिखा है जो कि सेकेंड है, that means ये वाला सेंटेंस भी आपका करेक्ट है। अब यहाँ पे हुई गड़बड़, it is time we go home, it is time we go home, यहाँ पर आ गया आपका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद तो आपको वर्ब की सेकंड फॉर्म लगानी थी, बट आपने तो गो लिख दिया। अब आप लोग मुझे सभी बताए गो का सेकंड फॉर्म क्या होगा, गो का सेकंड फॉर्म क्या होगा, सभी लोग मुझे कमेंट में बताएंगे लिख के। ऑलराइट, नेक्स्ट रूल देखते हैं, इसको करेक्ट करके भी सेंटेंस में लिख के बताना मुझे, सभी लोग कमेंट में इस सेंटेंस को मुझे करेक्ट करके लिख के बताएंगे, मैं वेट करूंगी, मैं देखूंगी कितने स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं। रूल 82 क्या कह रहा है भाई, very important rule again. Rule 82 कह रहा है very is used with adjectives in the positive degree and with present participle. Present participle का मतलब होता है जब आप वर्ब में I N G जोड़ देते हो, है ना, उसे हम कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। और पॉजिटिव डिग्री आप सभी को पता ही होगा, एडजेक्टिव में हमारे पास तीन डिग्री होती है, generally we have three type of degree, first is positive degree, second is comparative degree and third one is superlative degree. तो आपको याद क्या रखना है कि जब भी आप वेरी यूज करते हो ना तो उसके साथ आपको positive degree of adjective use करना है, उसके साथ आप कंपैरेटिव और सुपरलेटिव यूज बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ऑलराइट, इधर क्या लिखा हुआ है देखो, he is a very strong man. Strong आप सभी को पता है पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है। अगर स्ट्रॉन्ग और स्ट्रॉन्गेस्ट होता तो फिर यहाँ दिक्कत हो जाती, सेंटेंस आपका बिल्कुल करेक्ट है। It is a much interesting book. अब देखो इधर लिखा है मच इंटरेस्टिंग बुक, मैं पूछूं इंटरेस्टिंग क्या है तो आप बोलोगे मैडम ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है because interest के बाद I N G जोड़ दिया है, that means ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, तो यहाँ पे आपको वेरी लगाना था, मच नहीं लगाना था। वैसे ही अगर यहाँ पे वेरी की जगह मच होता तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। आपको सिंपल सी चीज़ याद रखनी है, वेरी के साथ दो ही कंडीशन होती है, या तो पॉजिटिव डिग्री हो या तो फिर क्या हो गई प्रेजेंट पार्टिसिपल। ठीक है, अब मच कहाँ लगाते हैं, तो मच देखो कहाँ लगाते हैं, मच यूज किया जाता है कंपैरेटिव डिग्री में और पास्ट पार्टिसिपल में। एग्जाम्पल्स देखते हैं भैया, एग्जाम्पल लिखा हुआ है he is very stronger than I am. Stronger आ गया that means comparative degree, comparative आ गया तो वेरी तो लगाएंगे नहीं हम, यहाँ पे क्या लगाएंगे He is much he is much stronger than I am. या तो फिर आप इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हो, he is very much stronger than I am. Very much भी सही है, मच भी सही है, आपको जो भी लगाना हो आप लगा सकते हो। नेक्स्ट लिखा है I am very much obliged to my friend. क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पे सिर्फ ऐसा लिखा होता I am very obliged to my friend, तो अब कहानी गड़बड़ हो जाती। क्यों? क्योंकि ऑब्लिक्ड है आपका पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल है तो आपको क्या यूज़ करना था? मच यूज़ करना। ठीक है, अब एक और एग्जाम्पल दे रही हूँ, आप लोगों को कमेंट में बताना है क्या होगा। मैंने लिखा she is very much younger than her husband. अब मुझे सभी लोग कमेंट में लिख के बताएंगे यहाँ पे वेरी आएगा कि मच आएगा। ऑलराइट, नेक्स्ट रूल क्या कहता है? To show equality as is used before and after the adjective. अगर आपको इक्वालिटी बताना हो, मतलब दो चीज़ों के बीच में इक्वालिटी बताना हो, तो आप क्या यूज़ करते हो? एज। इन दोनों के बीच में क्या यूज़ करोगे भैया? पॉजिटिव डिग्री यूज़ करोगे। क्या यूज़ करोगे? Positive degree adjective, positive degree adjective use करोगे। एग्जाम्पल क्या लिखा है, ध्यान से देखो। I can run as fast as if not faster than. As और एज के बीच में पॉजिटिव डिग्री थी, that means आपका सेंटेंस क्या है। कभी कभी एग्जाम में एग्जामिनर आपको ऐसे भी दे देता है, I can run as fast if not faster than you. अगर ऐसा आ जाए ना लिख के तो भी कहानी गड़बड़ होगी, अगर सिर्फ एज फास्ट लिखा हो तो भी कहानी गड़बड़ होगी। आपको हमेशा ऐसे इस तरीके से यूज़ करना है, ब्रैकेट में इसको लिख लो एज पॉजिटिव डिग्री एस, ये हमेशा स्ट्रक्चर आपको ऐसे ही यूज़ करना होता है। ठीक है, एक और एग्जाम्पल लिख रही हूँ मैं, जैसे मैंने इधर लिखा Preeti is as intelligent, Preeti is as intelligent as Garima. Sentence का मतलब क्या होगा? इस सेंटेंस का मतलब होगा कि प्रीति जो है ना और जो गरिमा है, प्रीति एंड गरिमा, ये दोनों इक्वली इंटेलिजेंट है। क्या है भैया? इक्वली इंटेलिजेंट, मतलब दोनों में जो इंटेलिजेंस का गुण है ना वो बिल्कुल आ रही बात समझ। तो आपको याद रखना है सिंपल सी बात, एस एस इनके बीच में पॉजिटिव डिग्री यूज होती है, एस के बाद जब पॉजिटिव डिग्री हो एस नहीं हो तो भी आपकी कहानी गड़बड़ हो जाएगी। ऑलराइट, तो ये रूल याद रखना, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। ठीक है जी, नेक्स्ट रूल आ रहा है very very important rule of adjective again. क्या रूल कहता है? Certain adjective do not admit of comparison and thus they always remain in the positive degree. ये जो एडजेक्टिव लिखे हैं इनके आगे आप कभी भी मोर, मोस्ट ऐसे टाइप के वर्ड्स लगा के इसे कंपैरेटिव या सुपरलेटिव नहीं बनाओगे। क्यों? क्योंकि ये वर्ड खुद में ही कंप्लीट है, इनके साथ आप और भी कोई एडजेक्टिव लगा के इसे और मॉडिफाई नहीं कर सकते हो। जैसे मैं बोलूँ मेरे सामने एक टेबल रखी है, ठीक है, वो टेबल रेक्टेंगल है, कैसी वो टेबल रेक्टेंगल है। अब मैं दूसरे दिन अपनी क्लास में गई और मैंने देखा अगेन वहाँ पे एक रेक्टेंगुलर टेबल रखी हुई थी। तो क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि ये जो टेबल है ना ये ज़्यादा रेक्टेंगुलर है और ये कम रेक्टेंगुलर है, ऐसा बोल सकती हूँ क्या? ये तो बेवकूफ़ी वाली बात होगी। तो सेम चीज़ है, उसके लिए आपको वर्ड्स याद करने हैं। कौन कौन से वर्ड्स ऐसे जो खुद में ही कंप्लीट होते हैं, उसके लिए आपको कंपैरेटिव और सुपरलेटिव लगा नहीं सकते हो, ठीक है। अगर आप उसके पहले मोर लगाओगे कि मैंने आज अपना काम मोर कंप्लीट कर लिया है, आज मैंने अपना काम मोस्ट कंप्लीट कर दिया, तो आप बेवकूफ़ी वाली बात करोगे। आपको इसे हमेशा पॉजिटिव डिग्री की तरह यूज़ करना होता है। एग्जाम्पल्स देख लो क्या क्या लिखे हैं। Absolute, annual, chief, circular, complete, entire, extreme, excellent, full, impossible, perfect, right, round, universal, unique, whole etcetera. Unique से रिलेटेड तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है, है ना। जैसे इधर एग्जाम्पल लिखा है, क्या लिखा है? This is the unique building that I have seen. अब मुझे बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन अगर यहाँ पे लिखा हुआ होता this is the most unique building I have seen, तो फिर कहानी हो जाती गड़बड़। क्या हो जाती भाई? गड़बड़। तो आपको याद रखना है इन वर्ड्स के पहले आप कभी भी मोर मोस्ट नहीं लगाओगे। मैं बोलूँ ये मोर आइडियल है तो सही हुआ क्या? नहीं होगा। ठीक है, मैं बोलूँ ये जो बॉल मेरे सामने रखी हुई है मोर स्पेरिकल है, ये ज़्यादा गोल दिख रही है मेरे को, बिल्कुल गलत कहानी हो जाएगी। ये जो चीज़ है ना ये मोस्ट एक्सट्रीम है। मैं बोलूँ ये जो टेम्पल है ये मेरे घर के मोस्ट एक्सट्रीम है, और नहीं होगा भैया, मोस्ट एक्सट्रीम नहीं होता, सिर्फ एक्सट्रीम होता है। अब मेरे सामने एक बॉटल रखी हुई है, वो खाली है। अब मैं ऐसा बोलूँगी क्या this bottle is more empty, more empty. Empty का मतलब होता है खाली, तो उसके आगे भैया तुम्हें मोर काय का लगा रहे हो, मोर मोस्ट नहीं लगाओगे क्या जी। Use of the preposition with and by. अब प्रेपोजिशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट रूल एग्जाम में कई बार आया है। यूज़ करते हैं जब भी आप रेफर करते हो नॉन लिविंग थिंग्स को, और बाय यूज़ करते हैं जब भी आप लिविंग थिंग्स को रेफर कर रहे हो। एग्जाम्पल्स के थ्रू समझो। जैसे इधर अभी मैं लिख रही हूँ, पेन अभी मेरे हाथ में, मैं लिख के आपको समझा रही हूँ, तो मैं कैसे लिख रही हूँ? I am writing with a pen. कैसे लिख रही हूँ? With a pen. अगर मैं बोलूँ ऐसा I am writing by a pen, तो करेक्ट हुआ क्या? बिल्कुल भी नहीं, है ना। नॉन लिविंग थिंग के साथ हम क्या लगाते हैं? विथ लगाते हैं। ऐसे ही कि wiped her lipstick off with a tissue. Tissue से, टिश्यू नॉन लिविंग थिंग है, विथ लगा दिया। The motorcycle was driven by a tiny blind man. गंजे आदमी के द्वारा चलाई जा रही है। ये आदमी क्या है? लिविंग बीइंग है। लिविंग बीइंग है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया? बाय लगाया। The book was translated by a well known author. Author क्या है? अगेन लिविंग है, लिविंग है तो हमने यहाँ पे बाय लगाया। अगर यहाँ पे विथ होता तो फिर कहानी गड़बड़ हो जानी थी। क्या जी?
अब एक और चीज़ आपको बता दूं कि बाय जो है ना, हम एक वॉच के कॉन्टेक्स्ट में भी यूज़ करते हैं। जब भी हम वॉच के बारे में बात करते हैं ना, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी आप बाय यूज़ करते हो। जैसे मैं बोलूँ what is, what is the time, what is the time, तो यहाँ पे होगा बाय your watch, मतलब तुम्हारी घड़ी के अकॉर्डिंग क्या समय हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे बाय की जगह इन लगा दूँ तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। ये भी इंपॉर्टेंट रूल है, याद रखिएगा आप सभी। What is the time by your watch, right. Next rule कह रहा है whenever same nouns are connected by preposition, in that case we use both the nouns in singular. Very very important rule. अगर कभी भी preposition आ रहा है, preposition के पहले भी noun है, preposition के बाद भी noun है, तो ये noun जो हो गया ना दोनों हमेशा सिंगुलर फॉर्म में हो गया। इसमें हो गया भैया सिंगुलर फॉर्म। जैसे इधर लिखा है villages after villages were destroyed by the terrorist, तो क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल भी नहीं। विलेज आफ्टर विलेज, और याद रखना ये सिंगुलर है तो इनके साथ आप जो वर्ब यूज़ करोगे वो भी सिंगुलर है। कौन सी रखोगे भैया? वर्ब भी सिंगुलर, यहाँ पे वन नहीं होगा, ये क्या होगा? ये रूल डियर स्टूडेंट्स एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो आपको याद रखना। वैसे ही book after book, after preposition है, हमने यहाँ पे बुक आफ्टर बुक रखा है, had been read by him, that is correct है। Page after page again sentence correct है, यहाँ पे वॉज है, बिल्कुल सही है, अगर वर होता तो फिर गड़बड़ हो जाती। सिंपल सा रूल है, याद रखना है, बीच में प्रेपोजिशन है, आगे पीछे नाउन है, तो दोनों सिंगुलर हो गए और साथ ही साथ वर्ब भी। If the plural subject denote a definite amount or quantity taken as a whole, the verb is singular. Rule बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही शानदार रूल है। रूल कह रहा है कि अगर आप किसी भी क्वांटिटी को एज ए डेफिनेट अमाउंट और क्वांटिटी को देख रहे हो तो उसके साथ वर्ब आप क्या लगाओगे? सिंगुलर लगाओगे। ठीक है, जैसे इधर भले लिखा है forty miles, forty miles are a good distance, मैं बता रही हूँ कि जो फोर्टी माइल्स है ना वो एक गुड डिस्टेंस है, तो मैं इससे क्या बता रही हूँ? एज अ सिंगल एंटिटी बता रही हूँ, एज अ होल बता रही हूँ, है ना, एज अ होल बता रही हूँ, एज अ सिंगल एंटिटी बता रही हूँ, तो इससे आप प्लूरल कंसीडर नहीं करोगे। आप सभी को पता है सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो वर्ब हम सिंगुलर सिंगुलर लगाते हैं, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो वर्ब भी प्लूरल होती है। अब मैं आपसे पूछूँ फोर्टी माइल्स कैसा सब्जेक्ट है, तो आप बोलोगे madam as a whole use कर रहे हो हम इसे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे उसे एज ए डिस्टेंस के बारे में बताया जा रहा है कि ये गुड डिस्टेंस है, that means as, as a whole singular entity की तरह हम इसे काउंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप इज नहीं, इज लगाओगे, आर नहीं लगाओगे। आ रही बात सभी को समझ में? वैसे ही नेक्स्ट क्या है, two thirds of the book. Let say ये बुक है और इस बुक का जो टू थर्ड वाला हिस्सा है ना, ये टू थर्ड वाला हिस्सा ये कैसा है, रबिश है। तो मैं क्या इसे टू थर्ड्स वाले बुक के पार्ट को क्या प्लूरल कंसीडर करूँगी? नहीं कंसीडर करूँगी, क्योंकि मैं बता रही हूँ ये बुक का एक जो ये वाला हिस्सा है ना, ये जो पूरी एक एंटिटी है, ये कैसी रबिश है, that means ये सिंगुलर है, सिंगुलर है तो यहाँ पे आप वॉज यूज करोगे। वैसे एक और एग्जाम्पल दे देती हूँ आपको, कमेंट में लिख के बताना है इसका आंसर मुझे। मैंने लिखा half of the land Half of the land is या फिर are irrigated. Half of the land is और आर इरिगेटेड. आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट होगा। सभी कमेंट में बताए लिख के मुझे प्लीज। नेक्स्ट रूल कहता है the conjunction both is always followed by and and not as well as. Very very important rule. इस रूल को मैं जितने भी स्टार दे दूँ उतने कम है। लिख लेना, घोट लेना, कुछ भी कर लेना, बोथ के साथ हमेशा एंड आता है, एज वेल एज नहीं आता है। स्टूडेंट्स बहुत कंफ्यूज होते हैं because पढ़ने में तो ये चीज़ हमें बिल्कुल सही लगती है, जैसे इधर लिखा भी है both Ram as well as Shyam are good at English. पढ़ने में तो ये कहानी बिल्कुल करेक्ट लग रही है, लेकिन भैया एज वेल एज नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, एंड आएगा, क्या आएगा, एंड। वैसे ही both man and women have complained about the advertisement, both के बाद एंड है, ये वाली कहानी बिल्कुल सही। याद रखना बोथ के साथ एंड यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट बोला जा रहा है it is important to use exact preposition after the words. कैसे? आप सभी को पता है कुछ वर्ड्स के साथ आप हमेशा प्रेपोजिशन यूज़ करते हो, जैसे सुपीरियर, सुपीरियर के साथ आप हमेशा टू यूज़ करोगे, ओल्डर के साथ आप हमेशा then use करोगे। इधर लिखा है सेंटेंस में he is superior to and older than, sentence पूरी तरीके से करेक्ट है, यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है। वैसे ही डिफरेंट के बाद आप यूज़ करते हो फ्रॉम, है ना, बेटर के साथ यूज़ करते हो then, दोनों जगह पे करेक्ट प्रेपोजिशन है, that mean second वाला सेंटेंस भी आपका करेक्ट है। This book is different from and better than, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो भी वर्ड है उसके साथ जो प्रेपोजिशन कनेक्ट होता है आपको वो यूज़ करना ही है। The verb, the following verbs are always followed by an infinitive. अब यहाँ पे कुछ वर्ब्स दी गई है, इन वर्ब्स को सभी लोग पढ़ो। इन वर्ब के बाद हमेशा इन्फिनेटिव आपको यूज़ करना है। जब आप नॉन फाइनाइट्स पढ़ते हो ना, नॉन फाइनाइट्स मैंने आपको अपना जो सेशन है, अपनी जो क्लासेस है रिकॉर्डेड फॉर्मेट में, उसमें मैंने आपको बता रखा है नॉन फाइनाइट वर्ब्स क्या होती है, जेरंड क्या होता है, पार्टिसिपल क्या होता है। तो कोई भी स्टूडेंट है जिन्हें इस एरिया में प्रॉब्लम आती है तो एक बार कोर्स परचेज जरूर कर लेना। उसमें मैंने आपको ग्रामर की सारी चीज़ें कवर करा रखी है already, gerunds, finite, non finite, transitive verb, intransitive verb, सारी चीज़ें हम कवर कर रखी है उस कोर्स में। उस कोर्स की प्राइस बहुत ही लिमिटेड है, ठीक है, less than a cost of your pizza. Please आप लोग एक बार उस कोर्स को परचेस कीजिए, आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब उन वर्ब्स को फटाफट रीड कर लो जिनके बाद आपको इन्फिनेटिव लगाता है, लगाना होता है। इन्फिनेटिव मतलब टू के साथ वर्ब की first form. Decide, plan, expect, fail, hope, intent, learn, promise, refuse, want, agree, consent, try, love, forget. अब जैसे इधर लिखा है आई रिफ्यूज मीटिंग है, is it right? Is it right? सभी मुझे बताओ। नो मैम ये गलत, I refused to meet him होगा, रिफ्यूज टू मीट हिम। वैसे ही एक और एग्जांपल में लिख, forgot, forgot to remember the सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि फॉरवर्ड के बाद इन्फिनेटिव लगाना होता है और हमने इन्फिनेटिव लगाया। चलिए अब कुछ वर्ब्स और फ्रेजेस ऐसे जिसके बाद आपको हमेशा जिरंड लगाना होता है। जिरंड क्या होता है? जिरंड होता है जब आप वर्ब में आईएनजी जोड़ देते हो और ये वर्क करता है एज अ नाउन की तरह, ठीक है। अब इन सारी वर्ब्स के बाद आपको हमेशा लगाना होता है जिरंड। एक बार सारी वर्ब्स को आप लोग रीड कर लो, जितने भी स्टूडेंट्स सेशन को देख रहे हैं, मैं रीड नहीं कर रही हूँ, एक बार आप सारे स्टूडेंट्स खुद से इन वर्ब्स को रीड करो। इन वर्ब के बाद हमेशा आपको क्या लगाना होता है, वर्ब में आईएनजी। अब यहाँ पे कुछ फ्रेजेस भी लिखे हुए हैं, तो फ्रेजेस कौन कौन से ऐसे जिनके बाद आपको हमेशा आईएनजी लगाना होता है, तो मैं आप लोगों के लिए स्क्रीन पे लिख रही हूँ, हाँ, यहाँ लिख देती हूँ। जैसे मैंने इधर लिखा एकस्टम्ड, कस्टम्ड टू, इसके बाद आप आईएनजी लगाओगे। ऐसे ही addicted, addicted with a view, और क्या बोला मैंने, look forward, looking forward to meeting you, given, prone, in addition to. तो ये कुछ फ्रेजेस हैं जिनके बाद आपको हमेशा क्या लगाना है, वर्ब में आई। इन सारे फ्रेजेस के बाद आपको वर्ब में आईएनजी। जैसे इधर लिखा है I am looking forward to reuniting, ये क्या है, I am looking forward to reading your reply. यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई है, I think typing error हो गया। नो, रिस्पॉन्डिंग योर रिप्लाई कर दो इसको, इसको responding your reply. He is used to work hard, to के बाद आपको यहाँ पे लगाना था use to working hard. ठीक है, अब नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल क्या, लास्ट वाला सेंटेंस देख लेते हैं। This measures have been taken with a view to increasing, with a view to, अभी आपको मैंने इधर लिखा भी है विथ अ व्यू टू, इसके बाद आपको वर्ब में आईएनजी लगाना था, वर्ब में आईएनजी लगाया, that means ये भी करेक्ट। तीनों सेंटेंस आपको यहाँ पे वर्ब में आईएनजी लगाना था, यहाँ पे रिस्पॉन्डिंग करना था और यहाँ पे इंक्रीजिंग करना। I hope आपको ये रूल समझ में आया होगा। एग्जाम में थाउजेंड्स ऑफ टाइम पूछा गया है, कोई भी एग्जाम हो, डिफेंस की एग्जाम हो, सीजीएल हो, बैंक की एग्जाम हो, ये रूल ऐसा कहीं भी ऐसा नहीं हुआ है जहाँ ये रूल नहीं पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब कुछ ऐसी वर्ब्स हैं जिनके बाद आपको इन्फिनेटिव नहीं यूज़ करना होता है, बेयर इन्फिनेटिव यूज़ करना होता है। दैट मीन्स डायरेक्टली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी होती है। अब वो कौन कौन सी वर्ब है, bid, let, take, meet, hear, see. ये सारी चीज़ भी हम अपनी क्लासेस में डिटेल में पढ़ चुके हैं। अगेन नॉन फाइनाइट्स वाला पार्ट ही आप लोगों का। अब जैसे इधर लिखा है, क्या लिखा है, bid him to go there, नहीं टू नहीं, यहाँ पे करेक्ट होगा bid him go there. Make him stand, इसे खड़ा रहने दो। अगर यहाँ पे ऐसा लिखा होता मेक हिम टू स्टैंड तो फिर कहानी गड़बड़ होती। I saw him, नहीं, सॉ हिम क्राई होगा। क्या होगा? आई सॉ हिम क्राई। क्यों? क्योंकि सी, सी का सेकेंड फॉर्म होता है सॉ, के बाद आपको इन्फिनेटिव यूज़ नहीं करना होता है, आप बेयर इन्फिनेटिव यूज़ करते हो तो डायरेक्ट आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाओ, I saw him. Rule number 93 कह रहा है the infinitive is used without to after had better, had rather, would rather, sooner than and rather. इन सारे फ्रेजेस को अच्छे से याद रख लो। इनके बाद अगेन आपको बेयर इन्फिनेटिव यूज़ करना होता है, दैट मीन्स डायरेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्या आपको टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं यूज़ करना होता है, डायरेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करना। जैसे इधर लिखा है you had better ask permission from him. अगर यहाँ पे ऐसा होता है you had better to ask permission, तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाए। ठीक है, तो डायरेक्टली वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी थी क्योंकि आस्क दी हुई है। एक और एग्जाम्पल लिख देती हूँ, जैसे मैंने इधर लिखा he had, he had rather stay than depart. सभी कमेंट में बताइए क्या ये करेक्ट है। नेक्स्ट लिखा मैंने you had better to go and stay here. तो एग्जाम्पल्स आप लोगों को दे रही हूँ, सभी लोग कमेंट में लिख के बताएंगे करेक्ट है कि नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट रूल कह रहा है than should be used after no other. अगर कभी भी नो अदर आता है तो उसके बाद आपको क्या यूज़ करना होता है, दैन। सिंपल सी बात है। I met no other man, इन्होंने यूज़ कर लिया, बट बट नहीं यूज़ करना था, देन यूज़ करना था। ठीक है, Ram has no other claim. अब यहाँ पे ये लोग क्या यूज़ कर रहे भैया, नहीं, यहाँ पे डैश नहीं होगा, यहाँ पे देन होगा। Ram has no other claim than his degrees. क्या नेक्स्ट रूल देखो, आफ्टर द वर्ड, कौन कौन से वर्ड्स हैं, नो, how, when, इनके बाद should be use before using an infinitive. इनको आप हमेशा इन्फिनेटिव के पहले यूज़ करते हो। जैसे इधर लिखा है, एग्जाम्पल बताती हूँ, I know how to write French. अगर यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ होता है directly I know to write French, I know to write French, अगर ये सेंटेंस ऐसा होता तो फिर गड़बड़ हो जाती। क्यों? क्योंकि इनके बाद आपको हमेशा क्या यूज़ करना होता है, कुछ क्वेश्चन वर्ड यूज़ करना होता है। जैसे कि मैंने इधर लिखा I know how to write French, अगर आप I know to write French लिखा हुआ होता तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। ठीक है, I know how to write. ऐसे ही I don't know how to make tea होगा, I don't know how to make होगा। यही बात समझ, ये रूल भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, याद रखना आप सभी को।
Next rule is we use much and too together in two ways. आप टू मच भी यूज़ करते हो और मच टू भी यूज़ करते हो, दोनों चीज़ें यूज़ करते हो। बट आपको ध्यान क्या रखना है कि टू मच के बाद आप हमेशा नाउन यूज़ करते हो और नाउन भी कैसा वाला, अनकाउंटेबल नाउन, और मच टू के बाद आप हमेशा एडजेक्टिव यूज़ करते हो। आई होप आप सभी को एडजेक्टिव, नाउन, एडवर्ब ये सारी चीज़ें क्लियर होगी। अगर नहीं क्लियर है तो again I am requesting you all कि हमारा वाला कोर्स परचेस कर लेना। सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल में पढ़ा रखी है। आइडेंटिफिकेशन आप लोगों को पता होना चाहिए कि नाउन सेंटेंस में कौन सा होता है, एडजेक्टिव कौन सा होता है, एडवर्ब कौन सा होता है, ठीक है। आप लोगों को याद रखना ये चीज़। अब यहाँ पे दो एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, he is too much strong. मुझे सभी कमेंट बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? He is too much strong. Strong में पूछो पार्ट ऑफ स्पीच में क्या है, तो आप बोलोगे मैडम एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव के पहले हमें यूज़ करना होता है मच टू, बट इन्होंने तो यूज़ कर लिया टू मच, that mean sentence गलत, इसे करेक्ट करो मच टू। वैसे इधर लिखा है there is much too sugar. Sugar तो भैया अनकाउंटेबल नाउन है, शुगर तो अनकाउंटेबल नाउन है, और अनकाउंटेबल नाउन के पहले आपको यूज़ करना था टू मच। यहाँ पे इसको काटो, लिखो टू मच। अब आप लोग मुझे कमेंट में दो, दो सेंटेंसेस लिख के बताओ using too much and much too. आप सभी के लिए टास्क है, जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं मैं सभी के कमेंट रीड करती हूँ, है ना। मैं देखूंगी कितने स्टूडेंट्स ने करा है, कितनों ने नहीं। अब ये रूल एडवर्ब का है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना। Adverb as is not used with these verb, but adverb as is used with these verb. ऐसी कौन कौन सी वर्ब है जिनके बाद एडवर्ब यूज नहीं होता और ऐसी कौन कौन सी वर्ब है जिनके बाद एडवर्ब एज यूज होता है, तो आपको याद रखना है ये जो छह वर्ब्स है ना, ये treat, view, know, define, regard, respect, इनके बाद आपको हमेशा एज यूज करना है, और जो ऊपर दी गई वर्ब से अपॉइंट, इलेक्ट, कंसीडर, कॉल, इनके बाद एज यूज नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या सेंटेंस लिखा हुआ है, ध्यान से देखो। He was elected president of our society. क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल। अगर यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ होता he was elected as president of our society, तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। अब मैं नेक्स्ट सेंटेंस लिख रही हूँ, मैंने लिखा I regard, I regard Preeti as my friend. सभी लोग कमेंट में बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? सभी लोग कमेंट में बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट है। एक और लिखती हूँ, एक और मैंने लिखा they treated us as family. मैंने आप लोगों के लिए दो सेंटेंस लिखे, फटाफट से कमेंट में बताइएगा क्या ये दोनों सेंटेंस करेक्ट है। नेक्स्ट रूल देख रहे हैं 98, after the verb doubt that should not be used, if और whether should be used in its. Doubt के बाद हमेशा आपको that use नहीं करना होता, उसकी जगह पे आप इफ और वेदर यूज करते हो। सिंपल सी बात है, सिंपल सा रूल है। इधर लिखा है आई डाउट, एक लिखा हुआ है, आप चाहे तो इफ की जगह वेदर भी लिख सकते थे, लेकिन अगर यहाँ पे लिखा हुआ होता दैट तो फिर गलत हो जाता। ठीक है, सिंपल रूल है। चलो नेक्स्ट रूल क्या रहा है, rule number 99, last second rule of our class. Often a mistake is committed in the use of adjective and adverb. याद रखना, कभी-कभी हम एडवर्ब की जगह एडजेक्टिव यूज करते हैं, या मैं ऐसा कह लूँ कि एडजेक्टिव और एडवर्ब इन दोनों के जो फॉर्म्स रहते हैं ना वो सेम होते हैं। जैसे मैं आपसे पूछूँ, एग्जाम्पल लिख रही हूँ मैं, मैंने इधर लिखा he works, he works hard, ठीक है। फिर इधर मैंने लिखा this is a hard. अब हार्ड मैंने यहाँ भी यूज़ किया है, हार्ड यहाँ भी यूज़ किया है। अब मैं पूछूँ हार्ड यहाँ पे कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, तो आप बोलोगे मैडम हार्ड यहाँ पे एडवर्ब है। अब क्यों, तो उसके लिए आप प्लीज़ क्लास परचेस करके देख लेना, क्योंकि मैं आपको इतना डिटेल में यहाँ पे नहीं बता सकती। अब मैं पूछूँ हार्ड यहाँ पे कौन से पार्ट ऑफ स्पीच की, स्पीच की तरह यूज़ हुआ है, तो आप बोलोगे मैडम एडजेक्टिव। क्यों? कि टास्क आपका नाउन है, नाउन को क्वालिफाई करने के लिए एडजेक्टिव यूज़ होता है जो कि हार्ड है। अब हार्ड यहाँ पे भी हार्ड की तरह यूज़ हो रहा है और यहाँ पे भी हार्ड, that means दोनों में कुछ चेंजेस ही नहीं है। तो वही चीज़ मैं आपको बताना चाह रही हूँ, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो एडवर्ब की तरह भी यूज़ होते हैं, एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ होता है। और ऐसे कौन कौन से वर्ड है तो मैं आपको बता दूँ, जैसे फर्स्ट तो हार्ड ही हो गया, दूसरा आप लिख सकते हो फास्ट, तो तीसरा लिख लो स्ट्रेट, इसके अलावा लेट, हाई, सेफ, वाइट। ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों की तरह यूज होता है, है ना। तो अब मुझे बताओ क्या ये सेंटेंस करेक्ट होगा? The flowers smelled sweetly, sweetly sorry, नहीं, यहाँ पे स्वीटली नहीं, यहाँ पे क्या होगा? Sweet. So the last rule of our today's session also हमारा टॉप 100 रूल्स ऑफ ग्रामर का है ना, ये हम लास्ट रूल देख रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट एरर्स हैं जो हमें अवॉइड करने चाहिए, जैसे कि the first two is a meaningless, हमें फर्स्ट टू लिखना चाहिए, टू फर्स्ट नहीं, है ना। पहले आपका ऑर्डिनल आता है, फिर आपका कार्डिनल आता है। ऑर्डिनल कार्डिनल आप सभी को पता होगा। जैसे इधर लिखा है the two first chapters of the novel are dull, नहीं, the first to होगा, क्या होगा? फर्स्ट टू, ठीक है। पहले आप हमेशा ऑर्डिनल लिखते हो फिर कार्डिनल लिखते हो।
Only should be placed immediately before the word it qualifies. आप सभी को पता होना चाहिए कि ओनली हमेशा उस वर्ड के पहले आता है जिसको वो क्वालिफाई करता है। जैसे इधर लिखा है <clears throat> only he lost his ticket in the stampede, तो क्या सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। उसके अलावा अब ओनली से रिलेटेड आप मुझे दो तीन एग्जाम्पल और लिख के बताओगे जहाँ पे वो उसी वर्ड को क्वालिफाई कर रहा हो, उसके साथ में चिपका हुआ होना चाहिए वो। नेक्स्ट है, an infinitive verb should not be split. Infinitive that means to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, ये हमेशा साथ में यूज होना चाहिए, इसको आप तोड़ नहीं सकते, है ना, इनका जन्म जन्म का साथ है, इन्हें आपको साथ में ही यूज करना है। जैसे इधर लिखा है I request you kindly to help me, तो क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है। अगर यहाँ पे ऐसा होता sentence I request you to kindly help me, तो फिर इनकरेक्ट हो जाती बात, है ना। वो के साथ हेल्प पे दैट मीन सेंटेंस आपका। और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको ध्यान रखनी है तो देख लो भैया। The doctor saw the pulse of the patient. अब सॉ नहीं होगा, डॉक्टर फेल्ट, फील करता है डॉक्टर आप पल्स को, ठीक है, आप यहाँ पे सॉ नहीं यूज करोगे। ही स्पोक द ट्रुथ, इतना सही है क्या? बिल्कुल सही है। अगर यहाँ पे टोल्ड होता तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। Do not speak a lie, tell a lie, speak a lie नहीं होता है। Our team scored a goal, बिल्कुल करेक्ट है। अगर यहाँ पे ऐसा होता our team made a goal, तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। He is taking a bath, he is having a bath होगा, क्या होगा? He is having a bath. I say my prayers in the morning, no, नहीं सॉरी, ये वाला सेंटेंस आपका करेक्ट है। अगर यहाँ पे से की जगह लिखा हुआ था I tell my prayers in the morning, तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाती। यहाँ पे से है, दैट मीन्स आपका सेंटेंस ठीक है dear students. So that's it, हमने top 100 रूल्स ऑफ ग्रामर कंप्लीट कर लिए हैं। सो, सभी लोग बताइएगा, बहुत मेहनत लगी है आप लोगों के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स को सॉर्ट किया गया है, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स ऐड किए गए हैं, बहुत मेहनत लगती है आप लोगों के लिए सेशन बनाने में, तो प्लीज़ सभी लोग लाइक करके जाइएगा, है ना। और आप लोगों के मन में कुछ फीडबैक हो तो आप मुझे दे सकते हो। सेकंड अगेन आप लोगों को बता दें हमारे कोर्स के बारे में, कोई ऐसे स्टूडेंट है जिन्होंने अभी तक इंग्लिश डिटेल में नहीं पढ़ा हो और कोई पढ़ भी चुका हो लेकिन स्टिल डाउट हो, तो you can buy my this course. इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, vocabulary, comprehension, grammar, everything you can get here. उसके अलोंग भी आपको हमारा टारगेट बैच मिल जाएगा रूट एप्लीकेशन पे, जिसमें आपको maths, reasoning, English, GS, GK सारी चीज़ें मिल जाएगी। कुछ भी डाउट हो तो आप कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। ऑल राइट डियर स्टूडेंट्स, तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। आई होप आपको पसंद आया होगा सेशन। सभी को थैंक यू सो मच। जय हिंद टू ऑल।